इनमें कोई हमारे आचार्य, कोई पिता, कोई पितामह, कोई मामा, कोई ससुर, कोई पोते, कोई साले और कोई संबंधी हैं। हे मधुसूदन, ये भले ही मुझे मार डालें, पर मैं स्वर्ग के राज्य के लिए भी इन्हें नहीं मारना चाहता, भूमि के राज्य के लिए तो कहना ही क्या है। हे जनार्दन, दुर्योधन आदि अपने बंधु बांधवों को मारने से हमें क्या सुख होगा? इन आत्ताइयों को मारने से हमें पाप ही लगेगा। बार बार फिर फिर अर्जुन जो कह रहा है, वह बहुत विचार योग्य है, दो तीन बातें ख्याल में ले लेनी जरूरी हैं। वह कह रहा है कि ये अपने स्वजनों को मारकर अगर तीनों लोक का राज्य भी मिलता हो तो भी मैं लेने को तैयार नहीं हूँ, इसलिए इस पृथ्वी के राज्य की तो बात ही क्या। देखने में ऐसा लगेगा बड़े त्याग की बात कह रहा है, ऐसा है नहीं। मैं एक वृद्ध सन्यासी से मिलने गया था। उन वृद्ध सन्यासी ने मुझे एक गीत पढ़कर सुनाया, उनका लिखा हुआ गीत। उस गीत में उन्होंने कहा कि सम्राटों, तुम अपने स्वर्ण सिंहासन पर होगे सुख में, मैं अपनी धूल में ही मजे में हूँ, मैं लात मारता हूँ तुम्हारे स्वर्ण सिंहासनों पर। तुम्हारे स्वर्ण सिंहासनों में कुछ भी नहीं रखा है, मैं अपनी धूल में ही मजे में हूँ। ऐसा ही गीत था। पूरे गीत में यही बात थी। सुनने वाले बड़े मंत्रमुग्ध हो गए। हमारे मुल्क में मंत्रमुग्ध होना इतना आसान है कि और कोई चीज आसान नहीं है। सिर हिलाने लगे। मैं बहुत हैरान हुआ। उनका सिर हिलता देखकर सन्यासी भी बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने मुझसे पूछा, आप क्या कहते हैं? मैंने कहा, मुझे मुश्किल में डाल दिया है आपने, आप मुझसे पूछिए ही मत। उन्होंने कहा, नहीं, कुछ तो कहिए। मैंने कहा कि मैं सदा सोचता हूँ कि अब तक किसी सम्राट ने ऐसा नहीं कहा कि सन्यासियों अपनी धूल में रहो मजे में, हम तुम्हारी धूल को लात मारते हैं, हम अपने सिंहासन पर ही मजे में हैं। किसी सम्राट ने अब तक ऐसा गीत नहीं लिखा। सन्यासी जरूर सैकड़ों वर्ष से ऐसे गीत लिखते रहे हैं। कारण खोजना पड़ेगा। असल में सन्यासी के मन में सुख तो सोने के सिंहासन में ही दिखाई पड़ रहा है, अपने को समझा रहा है, कंसोलेटरी है उसकी बात। वह कह रहा है, रहे आओ अपने सिंहासन पर, हम अपनी धूल में ही बहुत मजे में हैं, लेकिन तुमसे कह कौन रहा है कि तुम सिंहासन पर रहो, तुम धूल में मजे में हो तो मजे में रहो, सिंहासन वाले को ईर्ष्या करने दो तुम्हारे मजे की, लेकिन सिंहासन वाला कभी गीत नहीं लिखता है कि तुम अपने मजे में हो तो रहे आओ। अब अर्जुन अपने को समझा रहा है, मन तो उसका होता है कि राज्य मिल जाए, लेकिन वह यह कह रहा है, इन सबको मारकर अगर तीनों लोक का राज्य भी मिलता हो, हालांकि कहीं कुछ मिल नहीं रहा है, कोई देने वाला नहीं है, तीनों लोक का राज्य भी मिलता हो तो भी बेकार है, ऐसे बड़े राज्य की बात करके।
फिर वह उसका दूसरा निष्कर्ष निकालता है कि तब पृथ्वी के राज्य का तो प्रयोजन ही क्या है। ऐसा बड़ा ख्याल मन में पैदा करके कि मैं तीनों लोक का राज्य भी छोड़ सकता हूँ तो फिर पृथ्वी का राज्य तो छोड़ ही सकता हूँ, लेकिन न उसको पृथ्वी का राज्य छोड़ने की इच्छा है, और अगर कहीं कृष्ण उससे कहें कि देख, तुझे तीनों लोक का राज्य दिए देते हैं तो वह बड़ी बिगुचन में पड़ जाएगा, वह कह रहा है, अपने को समझा रहा है। अब यह बड़े मजे की बात है कि बहुत बार जब हम अपने को समझाते होते हैं तो हमारे ख्याल में नहीं होता है कि हम किन किन तरकीबों से अपने को समझाते हैं। बड़ा मकान देखकर पड़ोसी का हम कहते हैं, क्या रखा है बड़े मकान में? लेकिन जब कोई आदमी कहता है, क्या रखा है बड़े मकान में? तो उस आदमी को बहुत कुछ रखा है। निश्चित ही रखा है, अन्यथा बड़ा मकान दिखता नहीं। वह अपने को समझा रहा है, वह अपने मन को सांत्वना दे रहा है कि कुछ रखा ही नहीं है, इसलिए हम पाने की कोशिश नहीं करते, अगर कुछ होता तो हम तत्काल पा लेते, लेकिन कुछ है ही नहीं, इसलिए हम पाने की कोई कोशिश नहीं करते। यह अर्जुन कह रहा है। तीन लोक के राज्य में भी क्या रखा है, इसलिए पृथ्वी के राज्य में तो कुछ भी नहीं रखा है, और इतने छोटे से राज्य की बात के लिए इतने प्रियजनों को मारना डॉट। यह प्रियजनों को मारना उसके लिए सर्वाधिक कष्टपूर्ण मालूम पड़ रहा है, न कि मारना कष्टपूर्ण मालूम पड़ रहा है। प्रियजनों को मारना कष्टपूर्ण मालूम पड़ रहा है। स्वभावतः सारा परिवार वहां लड़ने को खड़ा है। ऐसे युद्ध के मौके कम आते हैं, यह युद्ध भी विशेष है, और युद्ध की तीक्ष्णता यही है महाभारत की कि एक ही परिवार कटकर खड़ा है, उस कटाव में भी सब दुश्मन नहीं हैं। कहना चाहिए कि जो फर्क है यह थोड़ा सोचने जैसा है, जो फर्क है वह दुश्मन और मित्र का कम है, जो फर्क है वह कम मित्र और ज्यादा मित्र का ही है, जो बंटवारा है वह बंटवारा ऐसा नहीं है कि उस तरफ दुश्मन हैं और इस तरफ मित्र हैं। इतना भी साफ होता कि उस तरफ पराए हैं और इस तरफ अपने हैं तो कटाव बहुत आसानी से हो जाता, अर्जुन ठीक से मार पाता। लेकिन बंटवारा बहुत अजीब है और वह अजीब बड़ा अर्थपूर्ण है। वह अजीब बंटवारा ऐसा है कि इस तरफ अपने थोड़े जो ज्यादा मित्र थे वे इकट्ठे हो गए हैं, जो थोड़े कम मित्र थे वे उस तरफ इकट्ठे हो गए हैं। मित्र वे भी हैं, प्रियजन वे भी हैं, गुरु उस तरफ हैं। यह मैं कह रहा हूँ महत्वपूर्ण है, और ऐसी सिचुएशन इसलिए महत्वपूर्ण है कि जिंदगी में चीजें वाटर टाइट कंपार्टमेंट में बंटी हुई नहीं होती हैं। जिंदगी में चीजें काले और सफेद में बंटी हुई नहीं होती। जिंदगी ग्रे का फैलाव है, उसके एक कोने पर काला होता है, दूसरे कोने पर सफेद होता है।
लेकिन जिंदगी के बड़े फैलाव में काला और सफेद मिश्रित होता है। यहाँ फला आदमी शत्रु और फला आदमी मित्र, ऐसा बंटाव नहीं है। फला आदमी कम मित्र, फला आदमी ज्यादा मित्र, फला आदमी कम शत्रु, फला आदमी ज्यादा शत्रु, ऐसा बंटाव है। हम कहते हैं यह गर्म है और यह ठंडा है, लेकिन ठंडे का क्या मतलब होता है? थोड़ा कम गर्म। गर्म का क्या मतलब होता है? थोड़ा कम ठंडा। कभी ऐसा करें कि एक हाथ को स्टोव पर जरा गर्म कर लें और एक हाथ को बर्फ पर रखकर जरा ठंडा कर लें और फिर दोनों हाथों को एक ही बाल्टी के पानी में डाल दें, तब आप बड़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे। तब ठीक अर्जुन की हालत में पड़ जाएंगे। तब आपका एक हाथ कहेगा पानी ठंडा है और एक हाथ कहेगा पानी गर्म है, और एक ही पानी है। दोनों तो नहीं हो सकता एक साथ ठंडा और गर्म। जीवन में सब कुछ सापेक्ष है, रिलेटिव है। जिंदगी में कुछ भी निरपेक्ष नहीं है। यहाँ सब कम ज्यादा का बंटाव है। अर्जुन की वही तकलीफ है, और जो आदमी भी जिंदगी को देखेगा ठीक से, उसकी यही तकलीफ हो जाएगी। यहाँ सब कम ज्यादा का बंटाव है, कोई थोड़ा अपना ज्यादा, कोई अपना कम, कोई थोड़ा ज्यादा निकट, कोई थोड़ा जरा दूर, कोई सौ प्रतिशत, कोई नब्बे प्रतिशत, कोई अस्सी प्रतिशत अपना है, और कोई नब्बे प्रतिशत, कोई अस्सी प्रतिशत, कोई सत्तर प्रतिशत पराया है। लेकिन जो पराया है उसमें भी अपना एक प्रतिशत का हिस्सा है, और जो अपना है उसमें भी पराये के प्रतिशत का हिस्सा है। इसलिए जिंदगी उलझाव है। यह कट जाए ठीक शत्रु मित्र में, अच्छे बुरे में, तो बड़ा आसान हो जाए, इतना आसान नहीं हो पाता। राम के भीतर भी थोड़ा रावण है और रावण के भीतर भी थोड़ा राम है, इसलिए तो रावण को भी कोई प्रेम कर पाता है, नहीं तो रावण को कोई प्रेम न कर पाए। रावण को कोई प्रेम कर पाता है। रावण में भी कहीं न कहीं राम किसी न किसी को दिखाई पड़ता है। रावण को भी कोई प्रेम करता है, राम से भी कोई शत्रुता कर पाता है, तो राम की शत्रुता में भी कहीं न कहीं रावण थोड़ा दिखाई पड़ता है। यहाँ बड़े से बड़े संत में भी थोड़ा पापी है, और यहाँ बड़े से बड़े पापी में भी थोड़ा संत है। जिंदगी सिर्फ सापेक्ष विभाजन है। यह अर्जुन की तकलीफ है कि सब अपने ही खड़े हैं, एक ही परिवार है, बीच में से रेखा खींच दी है, उस तरफ अपने हैं, इस तरफ अपने हैं, हर हालत में अपने ही मरेंगे। यह पीड़ा पूरे जीवन की पीड़ा है, और यह स्थिति, यह सिचुएशन पूरे जीवन की स्थिति है। इसलिए अर्जुन के लिए जो प्रश्न है।
वह सिर्फ किसी एक युद्धस्थल पर पैदा हुआ प्रश्न नहीं है, वह जीवन के समस्त स्थलों पर पैदा हुआ प्रश्न है। अब वह घबरा गया है, उधर द्रोण खड़े हैं, उन्हीं से सीखा है, अब उन्हीं पर तीर खींचना है, उन्हीं से धनुर्विद्या सीखी है, वह उनका सबसे पट्ट शिष्य है, सबसे ज्यादा जीवन में उसके लिए ही द्रोण ने किया है। एकलव्य का अंगूठा काट लाए थे इसी शिष्य के लिए, वही शिष्य आज उन्हीं की हत्या करने को तैयार हो गया है। इसी शिष्य को उन्होंने बड़ा किया है, खून पसीना देकर सारी कला इसमें उंडेल दी है। आज इसी के खिलाफ वे धनुषबाण खींचेंगे। बड़ा अद्भुत युद्ध है। यह एक ही परिवार है जिसमें बड़े तालमेल हैं, बड़े जोड़ हैं, बड़ी निकटताएं हैं। कटकर खड़ा हो गया है। लेकिन अगर हम जिंदगी को देखें, बहुत गहरे से देखें, तो जिंदगी के सब युद्ध अपनों के ही युद्ध हैं, क्योंकि पृथ्वी एक परिवार से ज्यादा नहीं है। अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान से लड़ेगा तो एक परिवार ही लड़ेगा। कल जिन बच्चों को हमने पढ़ाया, लिखाया, बड़ा किया था, वे वहां हैं। कल जिस जमीन को हम अपना कहते थे, वह वहां है। कल जिस ताजमहल को वे अपना कहते थे और जिसके लिए मर जाते, वह यहाँ है। यहाँ सब जुड़ा है। अगर हम कल चीन से लड़ेंगे तो हिंदुस्तान ने चीन को सब कुछ दिया है और हिंदुस्तान की सबसे बड़ी धरोहर बुद्ध को चीन ने बचाया है और कोई बचाता नहीं। कल उनसे हम लड़ने खड़े हो जाएं। सारी जिंदगी, सारी पृथ्वी ठीक से देखें तो एक बड़ा परिवार है, उसमें सारे युद्ध पारिवारिक हैं और सब युद्ध इसी स्थिति को पैदा कर देते हैं जो अर्जुन के मन में पैदा हो गई है। उसकी दुविधा एकदम स्वाभाविक है, उसकी चिंता एकदम स्वाभाविक है, वह थर-थर कांप गया है। यह बिल्कुल स्वाभाविक है। इस दुविधा से क्या निस्तार है? या तो आंख बंद करे और युद्ध में कूद जाए, या आंख बंद करे और भाग जाए, ये दो ही उपाय दिखाई पड़ते हैं। तो आंख बंद करे और कहे, होगा कोई जो अपनी तरफ नहीं है, अपना नहीं है, मरना है, मरे, आंख बंद करे, युद्ध में कूद जाए सीधा है, या आंख बंद करे और भाग जाए सीधा है। लेकिन कृष्ण जो उपाय सुझाते हैं वह सीधा नहीं है, वह लीस्ट रेसिस्टेंस का नहीं है। ये दोनों लीस्ट रेसिस्टेंस के हैं, ये दोनों सूखी रेखाएं हैं, इन दोनों में वह कहीं भी चला जाए। बड़ी सरल है बात, शायद अनंत जन्मों में इन दो में से कहीं न कहीं वह गया होगा। ये सहज विकल्प हैं।
लेकिन कृष्ण एक तीसरा ही विकल्प सुझाते हैं, जिस पर वह कभी नहीं गया है, वह तीसरा विकल्प ही कीमती है, और ज़िंदगी में जब भी आपको दो विकल्प आए तो निर्णय करने के पहले तीसरे के संबंध में सोच लेना, क्योंकि वह तीसरा सदा ही महत्वपूर्ण है, वे दो हमेशा वही हैं, जो आपने बार बार चुने हैं। कभी इसको इससे थक गए हैं तो विपरीत को, कभी विपरीत से थक गए तो इसको बैकस्लैश बैकस्लैश उनको आप चुनते रहे हैं। द थर्ड, वह तीसरा ही महत्वपूर्ण है, जो ख्याल में नहीं आता है, उस तीसरे को ही कृष्ण प्रस्तावित करेंगे। प्रश्न, आज सुबह आपने बताया कि गीता अध्यात्म शास्त्र नहीं है, मानस शास्त्र है। मगर आपने यह भी बताया कि राम में रावण का अंश होता है और रावण में राम का होता है। वैसे ही गीता में भी क्या ऐसा नहीं हो सकता कि शास्त्र में भी अध्यात्म का कुछ अंश आ गया हो। मैं अध्यात्म को ऐसी अनुभूति कहता हूँ जो अभिव्यक्त नहीं हो सकती, इशारे दिए जा सकते हैं, लेकिन इशारे अभिव्यक्तियाँ नहीं हैं। चाँद को अंगुली से बताया जा सकता है, लेकिन अंगुली चाँद नहीं है। गीता को जब मैंने कहा कि मनोविज्ञान है तो मेरा अर्थ ऐसा नहीं है, जैसे कि फ्रायड का मनोविज्ञान है। फ्रायड का मनोविज्ञान मन पर समाप्त हो जाता है, उसका कोई इशारा मन के पार नहीं है, मन ही इति है, उसके अर्जुन के मन में उसके प्रश्न परम हैं। वह यह पूछ रहा है कि मिल जाएगा राज्य इतनों को मारकर, अपनों को मारकर क्या होगा अर्थ? क्या होगा प्रयोजन? माना कि जीत जाऊँगा, क्या होगा? माना कि वे आत्ताई हैं, काट डालेंगे उन्हें। बदला पूरा हो जाएगा फिर क्या होगा? बदले का क्या अर्थ है? और न मालूम कितने निहत्थे मर जाएँगे, न मालूम कितने निर्दोष मर जाएँगे, जिनका कोई संबंध नहीं है, जो युद्ध में घसीट कर ले आए गए हैं, क्योंकि उनका कहीं कोई संबंध है, उन सबका क्या होगा? इसलिए अपने बंधु दुर्योधन आदि को हम मारना नहीं चाहते। हे माधव, हम आत्मियों को मारकर कैसे सुखी होंगे? यद्यपि ये लोग लोभ से चित्तवृत्ति के नष्ट होने के कारण कुलनाश से होने वाले दोष का और विश्वासघात जन्य पाप का विचार नहीं करते, परंतु हे जनार्दन, कुल के नाश करने से होते हुए दोष को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए? क्योंकि कुल के नाश होने से सनातन कुलधर्म नष्ट हो जाते हैं। धर्म के नाश होने से संपूर्ण कुल को पाप भी बहुत दबा लेता है। अर्जुन कह रहा है कि वे विचारहीन हैं, हम भी विचारहीन होकर जो करेंगे, वह कैसे शुभ होगा? माना कि वे गलत हैं, लेकिन गलत के प्रत्युत्तर में हम भी गलत करेंगे तो क्या वह ठीक होगा? क्या एक गलत का प्रत्युत्तर दूसरे गलत से दिए जाने पर सही का निर्माण करता है?
वह यह पूछ रहा है कि भूल है उनकी, तो हम भी भूल करेंगे? तो दो भूलें मिलकर ठीक हो जाती हैं कि दुगुनी हो जाती हैं? माना कि उनका चित्त भ्रमित हो गया है, माना कि उनकी बुद्धि नष्ट हुई है, तो क्या हम भी अपनी बुद्धि नष्ट कर लें? और जो मिलेगा क्या वह इस योग्य है? क्या उसकी इतनी उपादेयता है? क्या उसका इतना मूल्य है? ध्यान रखें, इसमें अर्जुन के मन में दोहरी बात चल रही है। एक ओर वह कह रहा है कि क्या इसका कोई मूल्य है। इसमें दो बातें हैं, हो सकता है कोई मूल्य हो और कृष्ण उसे मूल्य बता पाएं, तो वह लड़ने के लिए रेशनलाइज कर ले। हो सकता है कृष्ण समझा पाएं कि हाँ मूल्य है, हो सकता है कृष्ण समझा पाएं कि लाभ है, कल्याण है, हो सकता है कृष्ण समझा पाएं कि बुराई को बुराई से काट दिया जाएगा और तब जो शेष बचेगा वह शुभ होगा, तो वह लड़ने के लिए अपने को तैयार कर ले। आदमी अपने को तैयार करने के लिए बुद्धिगत कारण खोजना चाहता है। अर्जुन के मन में दोनों बातें हैं। वह जिस तरह से प्रश्न को मौजूद कर रहा है वह यह है कि या तो मुझे भाग जाने के लिए स्वीकृति दें, या तो मैं एस्केप कर जाऊं, और या फिर मैं युद्ध में उतरूं तो मुझे प्रयोजन स्पष्ट करा दें। वह अपने मन को साफ कर लेना चाहता है, युद्ध में उतरे तो यह जानकर निश्चित मना कि जो हो रहा है वह शुभ हो रहा है, या फिर युद्ध से भाग जाए। ये दो विकल्प उसे दिखाई पड़ रहे हैं। वह दोनों के लिए राजी दिखाई पड़ता है, दो में से कोई भी एक हो जाए। इसे थोड़ा समझ लेने जैसा है। आदमी सदा से अपने को बुद्धिमान, विचारशील, रेशन समझता रहा है। अरस्तु ने तो आदमी को रेशन एनिमल ही कहा है, कहा है कि बुद्धिमान प्राणी है, लेकिन जैसे जैसे आदमी के संबंध में समझ हमारी बढ़ी है, वैसे वैसे पता चला है कि उसकी बुद्धिमानी सिर्फ अपनी अबुद्धिमानियों को बुद्धिमानी सिद्ध करने से ज्यादा नहीं है। आदमी का रीजन सिर्फ उसके भीतर जो इरेशनल है, जो बिल्कुल अबौद्धिक है, उसको जस्टिफाई करने की कोशिश में लगा रहा है। अगर उसे युद्ध करना है तो पहले वह सिद्ध कर लेना चाहेगा कि युद्ध से मंगल होगा, कल्याण होगा, फिर युद्ध में उतर जाएगा। अगर उसे किसी की गर्दन काटनी है तो वह पहले सिद्ध कर लेना चाहेगा कि जिसकी गर्दन कट रही है उसके ही हित में यह कार्य हो रहा है, तब फिर वह गर्दन आसानी से काट सकेगा। अगर उसे आग लगानी है तो वह तय कर लेना चाहेगा कि इस आग लगाने से धर्म की रक्षा होगी, तो वह आग लगाने के लिए तैयार हो जाएगा। आदमी ने उसके भीतर जो बिल्कुल अबौद्धिक तत्व हैं उनको भी बुद्धिमानी से सिद्ध कर लेने की निरंतर चेष्टा की है। अर्जुन भी वैसी ही स्थिति में है।
उसके भीतर लड़ने की तैयारी तो है, अन्यथा इस युद्ध के मैदान तक आने की कोई जरूरत न थी। उसके मन के भीतर युद्ध का आग्रह तो है। राज्य वह लेना चाहता है, जो हुआ है उसके साथ उसका बदला भी चुकाना चाहता है। इसीलिए तो युद्ध के इस आखिरी क्षण तक आ गया है। लेकिन वैसी तैयारी नहीं है जैसी दुर्योधन की है, जैसी भीम की है। पूरा नहीं है। मन बंटा हुआ है, स्प्लिट है, टूटा हुआ है। कहीं भीतर लग भी रहा है कि गलत है, व्यर्थ है, और कहीं लग भी रहा है कि करना ही पड़ेगा। प्रतिष्ठा का, अहंकार का, कुल का, हजार बातों का सवाल है। दोनों बातें उसके भीतर चल रही हैं। दोहरा उसका मन है, डबल बाइंड है। और ध्यान रहे, विचारशील आदमी में सदा ही दोहरा मन होता है, विचारहीन में दोहरा मन नहीं होता, निर्विचार में भी दोहरा मन नहीं होता, लेकिन विचारशील आदमी में दोहरा मन होता है। विचारशील आदमी का मतलब है जो अपने भीतर ही निरंतर डायलॉग में और डिस्कशन में लगा है, जो अपने भीतर ही विवाद में लगा है, अपने को ही दो हिस्सों में करके क्या ठीक क्या ठीक नहीं, इसका उत्तर प्रत्युत्तर कर रहा है। विचारशील आदमी 24 घंटे अपने भीतर चर्चा कर रहा है स्वयं से ही। वह चर्चा अर्जुन के भीतर चलती रही होगी। समझा बुझाकर वह अपने को युद्ध के मैदान पर ले आया है कि नहीं, लड़ना उचित है। लेकिन युद्ध की पूरी स्थिति का उसे पता नहीं था। पिछले महायुद्ध में जिस आदमी ने हिरोशिमा पर एटम बम गिराया, उसे कुछ भी पता नहीं है कि क्या होगा। उसे इतना ही पता है कि एक बटन दबा देनी है और नीचे एटम गिर जाएगा। उसे यह भी पता नहीं है कि इस एटम से एक लाख आदमी मरेंगे। उसे कुछ भी पता नहीं है। उसे सिर्फ एक आर्डर है, एक आज्ञा है जो उसे पूरी करनी है। और आज्ञा यह है कि उसे जाकर हवाई जहाज से एक बटन दबा देनी है। हिरोशिमा के ऊपर वह बटन दबाकर लौट आया। जैसे सारी दुनिया को पता चला, ऐसे ही उसको भी पता चला कि एक लाख आदमी मर गए हैं। फिर उसकी नींद हराम हो गई। फिर वह आदमी रात दिन लाखों मुर्दे देखने लगा। उसके प्राण थरथराने लगे, कंपने लगे, उसके हाथ पैर में कंपन होने लगा। फिर तो अंततः उसने हमले करने शुरू कर दिए अपने पर, नाड़ी काट डाली एक दिन, सिर पर हथौड़ी मार ली। फिर तो उसे पागलखाने में रखना पड़ा। फिर तो उसने दूसरों पर भी हमले शुरू कर दिए। फिर तो उसे जंजीरों में रखना पड़ा। उसकी नींद बिल्कुल चली गई और वह आदमी एक ही अपराध की ग्लानि से भर गया। गिल्ट एक ही उसको पकड़ गई कि मैंने लाख आदमी मारे हैं, लेकिन उसे कोई पता नहीं था। अब जो हमारी युद्ध की व्यवस्था है बिल्कुल इनह्यूमन है।
अब उसमें पता नहीं चलता, मारने वाले को भी पता नहीं चलता कि वह लाख आदमियों की मौत का बटन दबा रहा है। लेकिन महाभारत में स्थिति और थी, सब चीजें सामने थीं, युद्ध सीधा मानवीय था, ह्यूमन था, आमने सामने सब खड़े थे। अर्जुन देख सकता था रथ पर खड़ा होकर कि क्या होगा परिणाम। उसे दिखाई पड़ने लगा, इनमें फला मित्र है, वह मरेगा, उसके छोटे बच्चे हैं घर पर। ध्यान रहे, युद्ध अब जो है वह इनह्यूमन हो गया है, अमानवीय हो गया है, इसलिए अब बड़ा खतरा है, क्योंकि लड़ने वाले को भी साफ पता नहीं चलता कि क्या होगा। जो हो रहा है बिल्कुल अंधेरे में हो रहा है। उनके पास आदमी नहीं आंकड़े होते हैं, उनके पास होता है एक लाख आदमी मरेंगे। यह सुनकर कुछ भी पता नहीं चलता। एक लाख आदमियों को सामने खड़ा करिए, खड़े हो जाइए मंच पर, देखिए कि ये एक लाख आदमी मरेंगे। तब इनकी एक लाख पत्नियां भी दिखाई पड़ती हैं, इनके लाखों बच्चे भी दिखाई पड़ते हैं, इनकी बूढ़ी माँ भी होंगी, इनके पिता भी होंगे, इनकी न मालूम क्या क्या जिम्मेवारियां होंगी। इन एक लाख को मारने की जिम्मेवारी अगर हिरोशिमा पर बम डालने वाले को सामने होती तो मैं भी सोचता हूं कि वह आदमी कहता, इससे मैं मर जाना पसंद करूंगा, यह आज्ञा मैं नहीं मानता। उसके सामने भी सवाल उठता, इनको मारना है क्या नौकरी के लिए? अर्जुन को सवाल उठा, सामने था सब चित्र, उसे सब दिखाई पड़ने लगा। ये विधवाएं रोती बिलखती दिखाई पड़ने लगी, इनमें न मालूम कितने उसके प्रियजन थे, उनकी विधवाएं होंगी, उनके बच्चे तड़फेंगे, रोएंगे, यह सब लाशों से भर जाएगा मैदान। यह इतना साफ उसे दिखाई पड़ा कि अपने को समझा बुझा कर लाया था कि लड़ना उचित है। वह सब डामवाडोल हो गया। उसके दूसरे मन ने कहना शुरू किया कि यह तो क्या करने जा रहा है, यह तो पाप होगा, इससे बड़ा पाप और क्या हो सकता है। और इसलिए कि राज्य मिल जाए, और इसलिए कि धन मिल जाए, और इसलिए कि थोड़ा सुख मिल जाए, इन सबको मारने की तेरी तैयारी है। निश्चित ही वह विचारशील आदमी रहा होगा। उसके मन ने इनकार करना शुरू कर दिया, लेकिन इनकार में दूसरा मन भीतर बैठा हुआ है और वह दूसरा मन भी बोल रहा है कि अगर कोई रेशनलाइजेशन मिल जाए, अगर मिल जाए कि नहीं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, यह उचित है बिल्कुल, यह औचित्य मालूम पड़ जाए तो वह अपने को इकट्ठा कर ले, एकजुट कर ले, युद्ध में उतर जाए। कृष्ण से पूछते वक्त अर्जुन को भी पता नहीं है कि उत्तर क्या मिलेगा, और कृष्ण से पूछते वक्त अर्जुन को भी साफ नहीं है कि स्थिति बाद में क्या बनेगी। कृष्ण जैसे आदमी प्रिडिक्टेबल नहीं होते, कृष्ण जैसे आदमियों के उत्तर निश्चित नहीं होते, रेडीमेड नहीं होते।
कृष्ण जैसे आदमी के साथ पक्का नहीं है कि वे क्या कहेंगे। लेकिन अर्जुन के साथ पक्का है कि वह दो बातें चाह रहा है, या तो यह सिद्ध हो जाए कि यह युद्ध उचित है, नीतिसम्मत है, धार्मिक है, लाभ होगा, कल्याण होगा, श्रेयस मिलेगा, इस लोक में, परलोक में सुख मिलेगा, तो वह युद्ध में कूद जाएगा। और अगर यह सिद्ध हो जाए कि नहीं हो सकता तो युद्ध से भाग जाए, उसके सामने दो विकल्प स्पष्ट हैं, और उन दोनों के बीच उसका मन डोल रहा है, और दोनों के बीच उसके भीतर मन का बंटाव है, लड़ना भी चाहता है। अगर उसका मन लड़ना ही न चाहता हो तो कृष्ण से पूछने की कोई भी जरूरत नहीं है। अभी मैं एक गांव में था, एक युवक मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं संन्यास लेना चाहता हूँ, आपकी क्या सलाह है? मैंने कहा, जब तक मेरी सलाह की जरूरत हो तब तक तुम संन्यास मत लेना, क्योंकि संन्यास कोई ऐसी बात नहीं है कि मेरी सलाह से लिया जा सके। जिस दिन तुम्हें ऐसा लगे कि सारी दुनिया भी कहे कि संन्यास मत लो, तब भी तुम्हें लेने जैसा लगे, तभी तुम लेना, तो ही संन्यास के फूल में आनंद की सुगंध आ सकेगी, अन्यथा नहीं आ सकेगी। वह अर्जुन सलाह नहीं मांगता, अगर उसको साफ एक मन हो जाता कि गलत है, चला गया होता। उसने कृष्ण से कहा होता कि संभालो इस रथ को, ले जाओ इन घोड़ों को जहां ले जाना हो, और जो करना हो करो, मैं जाता हूँ। और कृष्ण कहते कि मैं कोई सलाह देता हूँ, तो वह कहता कि बिना मांगी सलाह न दुनिया में कभी मानी गई न मानी जाती है, अपनी सलाह अपने पास रखें। नहीं, लेकिन वह सलाह मांग रहा है, सलाह मांग रहा है, वही बता रहा है कि उसका दोहरा मन है। अभी उसको भी भरोसा है कि कोई सलाह मिल जाए तो युद्ध कर ले, यह भरोसा है उसके भीतर, इसलिए कृष्ण से पूछ रहा है। अगर यह भी पक्का होता कि युद्ध करना उचित है, तब कृष्ण से कोई सलाह लेने की जरूरत न थी, युद्ध की सब तैयारी हो गई थी। अर्जुन डामवाडोल है, अर्जुन बंटा है, इसलिए वह सारे सवाल उठा रहा है। उसके सवाल महत्वपूर्ण हैं। और जो आदमी भी थोड़ा विचार करते हैं, उन सबकी जिंदगी में ऐसे सवाल रोज ही उठते हैं जब मन बंट जाता है और दोहरे उत्तर एक साथ आने लगते हैं और सब निर्णय खो जाते हैं।
अर्जुन संशय की अवस्था में है। जब भी आप किसी से सलाह मांगते हैं, तब वह सदा ही इस बात की खबर होती है कि अपने पर भरोसा खो गया है, सेल्फ कॉन्फिडेंस खो गया है। अब अपने से कोई आशा नहीं उत्तर की, क्योंकि अपने से दो उत्तर एक से बलपूर्वक आ रहे हैं, एक सी एम्फेसिस लेकर आ रहे हैं। दोनों में तय करना मुश्किल है। कभी एक ठीक, कभी दूसरा ठीक मालूम पड़ता है। तभी आदमी सलाह मांगने जाता है। जब भी कोई आदमी सलाह मांगने जाता है, तब जानना चाहिए वो भीतर से इतना बंट गया है कि अब उसके भीतर से उसे उत्तर नहीं मालूम पड़ रहा है।
ऐसी उसकी दशा है। वो अपनी उसी दशा का वर्णन कर रहा है।